तो आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी व चटपटे चने। अभी बारिश की मौसम शुरू है तो इन दिनों में ऐसे चटपटे नमकीन खाने को बहुत ही मन करता है। इन दिनों में ये बहुत ही बढ़िया लगता है, पर हर रोज़ हम फ्राइड भी तो नहीं खा सकते ना, इसीलिए आज हम बनाएंगे बहुत ही कम समय में बहुत ही आसान तरीके से कम तेल में ये चटपटे चने। तो चना नमकीन बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए रोस्टेड चना, यानी कि ये भुना हुआ चना। ये मार्केट में बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने लिया है लगभग एक कप भुना हुआ चना। ये रेसिपी बनाने से पहले एक बार को चेक कर ले कि ये जो चना है वो नमक वाला है या बिना नमक वाला। अगर नमक वाले हैं तो इसमें नमक थोड़ा कम मात्रा में डालें रेसिपी बनाते समय। तो अब सबसे पहले हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे जो है रेसिपी में कलर बहुत ही बढ़िया आता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप रेगुलर वाली लाल मिर्च इस्तेमाल करें। साथ ही हमने इसमें डाली है थोड़ी सी हल्दी पाउडर और चौथाई चम्मच चाट मसाला और फिर चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर। और अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पर काला नमक। अगर आपके पास काला नमक अवेलेबल है तो ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है चने में। और अगर नहीं है तो आप रेगुलर वाला नमक इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही मैंने यहाँ पर ली है एक चुटकी काली मिर्च पाउडर, इससे बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है तो ये ज़रूर से डालें। और फिर हम इसमें मिठास बढ़ाने के लिए डालेंगे आधा चम्मच पिसी हुई चीनी, जिससे क्या होगा कि हमारे चने खट्टे मीठे चटपटे लगेंगे। तो यहाँ पर पिसी हुई चीनी ही इस्तेमाल करें। और बस अब सारे मसाले एक साइड निकाल लिए हैं तो इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इस तरह से हमने सभी मसालों को बढ़िया से मिक्स कर लिया है। तो अब हम लेंगे एक पैन और यहाँ पर मैंने लिया है थोड़ा सा ऑयल। आप चाहे तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। और मैंने यहाँ पर सरसों तेल का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल या फिर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमें इस पैन को ज़्यादा गर्म होने नहीं देना है, क्योंकि सबसे पहले भुनना है हमें इसमें मसाले। अगर आप पैन को ज़्यादा गर्म कर लेंगे तो मसाले डालते ही जल जाएंगे, तो इस बात का ख्याल रखना है कि जो पैन का टेम्परेचर है वो ज़्यादा ना हो और जो गैस की फ्लेम है वो लो पर ही रहे।
तो अब इसे एक मिनट से भी कम समय के लिए इस प्रकार चलाते हुए भून लेना है। तो ये हमारा मसाला भून के तैयार है। हमने नमक और चीनी अभी से डाली है तो वो मसालों के साथ घुल के मिक्स हो जाएगी। और फिर हम डालेंगे इसमें हमारे भुने हुए चने और गैस की फ्लेम को लो ही रखें। और बस अब इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें कुछ भी और ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इसको बढ़िया से चलाते हुए मिक्स करेंगे तो हर एक चने पर मसाले जो है वो बढ़िया से कोट हो जाएगा। ऐसे बस इसे एक से दो मिनट तक भुनना है और ये जो हमारा Masala Chana है वो बन के तैयार है। तो देखा ना कितनी आसान और झटपट से बनने वाली रेसिपी है। इसको बनाने में पाँच मिनट भी नहीं लगते, बस ये दो मिनट में बन के तैयार हो जाती है। और इसकी खास बात यह है कि आप इसे एयर टाइट डब्बे में भरकर महीनों स्टोर करके इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही इसे फैमिली, फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर भी करें। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे आने वाले दिनों में और भी बहुत ही मज़ेदार मज़ेदार रेसिपीज़ आने वाली है। तो चलिए मिलते हैं एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.